Subscribe कीजिए technical guruji चैनल को और बेल आइकन को दबाइए latest technology videos सबसे पहले देखने के लिए।
Namaskaar Dosto, मैं गौरव आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं tech talks की फ्रेश एपिसोड में और लेके आया हूं आपके लिए बहुत ही कमाल की Tech news. चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों करते हैं शुरुआत सबसे पहले पुराने पोल से, जहाँ पे सवाल ये था कि आपके हिसाब से जो मोटोरोला का मोटो जी 5G India में लॉन्च हुआ है वो भैया कैसा है, आपको उसकी प्राइस कैसी लगी। तो आप दोस्तों बोला है 77% ने कि भैया फ़ोन बिल्कुल सही लग रहा है, 23% बोलते हैं कि भैया सही नहीं है। अब यहाँ पर दोस्तों मैं आपसे बात करता हूँ अगर आज के पोल की, तो सवाल आपके लिए ये है कि हम बात कर रहे हैं ना PUBG Mobile India की कि भैया आए आए आए, बस आ गया, बस आने ही वाला है, बस अभी आ जाएगा। तो आपके हिसाब से दोस्तों कब आपको लगता है कि भैया India में आने वाला है PUBG Mobile? क्या वो दिसंबर में हो जाएगा या वो अगले साल होगा या मतलब बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा? मतलब दोस्तों आपका क्या है कहना है इस बारे में मुझे बताना ज़रूर। सीधे आपकी तरफ से क्या होता है जवाब पोल सेक्शन में जाते हुए, नीचे कमेंट करते हुए, और हमेशा हर बार की तरह बड़े आराम से काफ़ी मतलब आसानी से हो जाता है, सीधा दबा डालिए लाइक बटन को। यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं पहले अपडेट को लेकर निकल के आता है वन प्लस की तरफ से। और वन प्लस दोस्तों अभी जब लॉन्च करने वाला है मार्च के महीने में OnePlus 9 और OnePlus 9 Pro, तो यहाँ पे इस बार एक लीक हमको बताता है कि साथ में OnePlus 9E भी होगा, जो दोस्तों बेसिकली एक अफोर्डेबल होगा Phone वन प्लस की तरफ से। अभी अगर आपको याद हो तो दोस्तों Samsung ने लॉन्च किया था Galaxy S ten, S ten plus और एस टेन ई। तो वन प्लस भी कुछ ऐसा ऐसा सेम सेम काम करने वाला है OnePlus 9E के साथ में। Let's see कि Phone लॉन्च कब होता है, क्या स्पेक्स होती हैं और किस कीमत के साथ में Phone लॉन्च होता है। अगला दोस्तों अपडेट निकल के आता है यहाँ पे रिलायंस की तरफ से। दोस्तों ऐसे में रिलायंस जियो जो है वो पार्टनरशिप करने वाला है वीवो के साथ में, और यहाँ पर दोस्तों कुछ मतलब स्पेशली जियो एक्सक्लूसिव स्मार्टफोन्स जो हैं वो India में लॉन्च करेगा, ऐसा हमको रिपोर्ट से मालूम चलता है। तो मतलब देखते हैं एग्जैक्टली कि कैसी होती है पार्टनरशिप जियो और वीवो की और कैसे फ़ोन्स हम देख पाते हैं जियो की तरफ से एक्सक्लूसिवली India के लिए। यहाँ पर दोस्तों अगला अपडेट खैर निकल के आता है वीवो को ही लेके, और कल दोस्तों 2 दिसंबर को वीवो लॉन्च करने वाला है अपनी V20 series में एक नया फ़ोन जो कि है Vivo V20 Pro phone. In fact मेरे पास में ही है यहाँ पे, और ये आप जो देख पा रहे हैं इसको भैया बड़े ही तिलस्मी से रंग में, ये है दोस्तों इसका सनसेट मेलोडी कलर। कल दोस्तों खैर आपको इस फ़ोन की अनबॉक्सिंग के साथ में कुछ सरप्राइजेस भी मिलेंगे। दोपहर 12 बजे लॉन्च है आप ही के अपने चैनल एकदम एक्सक्लूसिवली टीजी फैमिली के लिए technical guruji पे। Let's see कि कैसा होता है, और मेरी तरफ से all the best upcoming surprises के लिए। यहाँ पर दोस्तों अगला अपडेट निकल के आता है हमारे पास में फिलिप्स को लेकर। और दोस्तों ऐसे में फिलिप्स जो है वो भैया India में हाई कोर्ट में चला गया है। यहाँ पर दोस्तों बात हो रही है शाओमी और फिलिप्स के बीच में जो पूरा चल रहा है अभी सीन उसी को लेके, जहाँ पर दोस्तों फिलिप्स जो है वो ये चाहता है कि India में कुछ शाओमी के फ़ोन्स हैं उनके भैया सेल्स पे पाबंदी लगाई जाए, because यहाँ पर दोस्तों कुछ पेटेंट्स का सीन चल रहा है फिलिप्स और शाओमी के बीच में। Let's see कि जीत किसकी होती है, क्या होता है पूरा सीन, और क्या शाओमी के फ़ोन्स की सेल पे रोक लगाई जाती है या नहीं India में।
वैसे नॉर्मली एज अ ब्लाइंड सवाल पूछता हूँ विदाउट एनी रेफरेंस कि आप वैसे दोनों में से किसको Support करोगे, फिलिप्स को या शाओमी को? मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगला दोस्तों अपडेट निकल के आता है यहाँ पे एप्पल की तरफ से, और एप्पल जो है वो एक कुछ नया बायो सिक्योरिटी सिस्टम दोस्तों जो है वो डेवलप करने की प्लानिंग कर रहा है, जहाँ पे मतलब इनके जो हेडफोन्स हैं वो भैया कैसे सिक्योर कर पाएँ कि मतलब वॉइस कमांड्स वगैरह और साइलेंट जेस्चर्स वगैरह, मतलब कुछ कुछ चीज़ें एप्पल प्लानिंग कर रहा है। लेट्स सी कि एप्पल के वो जो बड़े वाले एयरपॉड्स स्टूडियो हैं वो आखिर हम कब तक देख पाते हैं। अगला दोस्तों अपडेट निकल के आता है हमारे पास में Whatsapp को लेकर। भैया Whatsapp का एक नया अपडेट आ गया है जहाँ पे अभी आप अलग अलग चैट्स में दोस्तों कस्टम वॉलपेपर्स को यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा आप स्टिकर सर्च वगैरह कर सकते हैं और मतलब कुछ कुछ नई नई जो चीज़ें हैं वो भैया Whatsapp देता ही रहता है ताकि जो आपका चैटिंग वाला एक्सपीरियंस है, जैसे बोलते हैं जाकिर भाई की लैंग्वेज में, अगर आप किससे लंबी लंबी चैटें कर रहे हो तो थोड़ा सा आसानी और थोड़ा सा एक्साइटमेंट बना रहेगा। अगला उस अपडेट निकल के आता है यहाँ पे हमारे पास में एक रिसर्च को लेकर दोस्तों, जहाँ पे काउंटर पॉइंट ने बताया है कि इंडियंस जो हैं वो ऑन एवरेज दोस्तों दो हज़ार चार सौ रुपये खर्च करते हैं मोबाइल फ़ोन रिपेयर्स पे, जो कि आउट ऑफ वारंटी रिपेयर्स होती हैं। तो ऐसे में ऑन एवरेज जो खर्चा है वो है दो हज़ार चार सौ रुपये का। वैसे टू बी ऑनेस्ट मैंने आज तक एक दो बार मुश्किल से मेरा फ़ोन जब कभी गिरा या कुछ मतलब डैमेज हुआ तब मैं सर्विस सेंटर गया, तब मैंने अपने फ़ोन को रिपेयर करवाया, वरना मुझे कभी ज़रूरत नहीं पड़ी। पर्सनली जो मैं डिवाइस यूज़ करता हूँ उनको कभी भी कुछ मतलब ख़राबी आई हो और मैंने उनको रिपेयर करवाया हो। क्या आप दोस्तों मतलब नॉर्मली जैसे कि मतलब आ, कभी फ़ोन ख़राब हो गया, कुछ इशू हो गया, तो मतलब दुकान पे आपको ऐसे बार बार रिपेयरिंग करवानी पड़ती है क्या? मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। और क्या आप इस बात से एग्री करते हो कि मतलब ऑन एवरेज जो इंडियंस हैं वो दो हज़ार चार सौ रुपये खर्च करते हैं? बताना ज़रूर क्या है आपकी मन की बात। यहाँ पे दोस्तों अगला अपडेट निकल के आता है लेनोवो की तरफ से। Lenovo Legion 5 गेमिंग लैपटॉप दोस्तों India में लॉन्च कर दिया लेनोवो ने, जहाँ पे AMD Ryzen 4000 सीरीज का प्रोसेसर है और जो कीमत है वो है पिचहत्तर हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये। तो पूरा भैया गेमिंग का मजा उठा लो, gaming laptops, gaming consoles, gaming smartphones, मतलब चारों तरफ भैया पूरा गेमिंग का ही जलवा चल रहा है। तो ये है लेनोवो की तरफ से एक नया लैपटॉप। अगला उस अपडेट निकल के आता है हमारे पास है माइक्रोमैक्स को लेकर, और यहाँ पर दोस्तों माइक्रोमैक्स जो इन दोस्तों स्मार्टफोन्स हैं उन्हीं को लेकर कुछ अपडेट्स हैं, जहाँ पे एक वीडियो पोस्ट किया था मिस्टर राहुल शर्मा ने, और यहाँ पर दोस्तों बहुत सारे बेसिकली सवालों के जवाब दिए, अलग अलग जो कंसर्न्स हैं उनको क्लियर किया। तो यहाँ पर दोस्तों हिंट ये मिलता है कि शायद हम बहुत जल्दी देख पाएंगे माइक्रोमैक्स की तरफ से एक फ़ोन जहाँ पे लिक्विड कूलिंग मिलेगी या हाई रिफ्रेश रेट डिस्प्ले होगा या दोस्तों यहाँ पे सिक्स जी बी रैम होगी। तो मतलब बेसिकली अभी और हमको पोर्टफोलियो में एक्सपेंशन मिलेगा इन फोन्स की तरफ से। इसी के अलावा दोस्तों यहाँ पे जिक्र एक ये भी था कि मतलब जो कॉम्पिटिटर्स हैं और वो दोस्तों बेसिकली जो है वो चाहते नहीं है ऑफकोर्स दोस्तों की, क्योंकि उनको मालूम है कि भैया माइक्रोमैक्स जो है वो डेफिनेटली इंडियंस के पूरे Support के साथ में आ रहा है, तो ऐसे में मार्केट जो है वो डिस्टर्ब करेगा। तो वो मतलब जो चिप्स की सप्लाईज हैं उनको भी रोकने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसा दोस्तों जिक्र किया मिस्टर राहुल शर्मा ने। और इनफैक्ट खैर एक बात तो आपको दोस्तों मैं बता देता हूँ कि मतलब बहुत सारे ऐसे चाइनीज़ ब्रांड्स हैं India में जो बहुत लोगों के साथ मिलकर ऐसा काम कर रहे हैं कि वो माइक्रोमैक्स की इमेज को ख़राब करें, वो सीन भी चल रहा है इंटरनेट पे चारों तरफ। तो अगेन अब अगर कोई एक इंडियन ब्रांड कुछ अच्छा करने की कोशिश कर रहा है तो सब लोग आ गए हैं एक साथ में टांग पकड़ के नीचे खींचने के लिए।
खैर क्या कर सकते हैं, सैड न्यूज़ है। उम्मीद करते हैं कि इन जो और अपने फ़ोन्स लेके आएगा वो और बेहतर जो है वो चीज़ें ऑफर करेगा और इवेंचुअली ये सब जो हर्डल्स हैं इनको ओवरकम करते हुए आगे सक्सेसफुल बने। मेरी तरफ से तो भैया मेरी यही जो है वो आशा है कि एक इंडियन ब्रांड ज़रूर India में रहते हुए बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस दे पाए। अगला दोस्तों अपडेट निकल के आता है यहाँ पे गूगल को लेकर, और यहाँ पे दोस्तों गूगल ने अनाउंस कर दिए हैं भैया बेस्ट Android Apps और गेम्स 2020 के लिए, जहाँ पर दोस्तों जो यूजर्स चॉइस अवार्ड के विनर्स हैं उसमें मेडिटेट विद वाइसा दोस्तों एक जो ऐप है वो बनी है भैया बेस्ट ऐप 2020 की, और जो गेम दोस्तों बना है वो है लेजेंड्स ऑफ रुनेटेरा। मैंने दोनों को यूज़ नहीं किया है बट पॉपुलर है तभी भैया अवार्ड मिल गया है इनको 2020 के यूज़र चॉइस अवार्ड्स का। यहाँ पर दोस्तों अगला अपडेट निकल के आता है हमारे पास में Samsung के गैलेक्सी ए थर्टी टू को लेके, और यहाँ पर दोस्तों रेंडर निकल के आया है उसका सामने, जहाँ पे भैया क्वाड रियर कैमरा होने वाला है, एक नॉच वाला हमको डिस्प्ले मिलेगा। तो मतलब एग्जैक्टली Samsung ए सीरीज और एम सीरीज, बहुत सारे बहुत सारे बहुत सारे फ़ोन्स एक के बाद एक, एक के बाद एक अभी अगले साल भी हमको दोस्तों लॉन्च होते हुए दिखेंगे इन्हीं सीरीज में। लेट्स सी कि ये जो Phone है भैया ये एग्जैक्टली क्या स्पेक्स कैसे कुछ ऑफर करता है, और यहाँ पे इनफैक्ट 5G की बातें भी हम कर रहे हैं, तो देखते हैं कि Samsung का जो 5G Phone है ये कितना सस्ता होता है। अगला दोस्तों अपडेट निकल के आता है यहाँ पे PUBG Mobile India को लेके। और भैया पबजी के तो अपडेट्स मतलब ऐसे हो गए ना कि भाई पबजी कब आएगा, बिकॉज देखो पबजी ने टीज कर दिया। यहाँ पे दोस्तों हम बता रहे हैं कि भैया India में कंपनी फॉर्म हो गई है, एपीके का जो लिंक है वो लीक हो गया है, ऐसा हो गया है वैसा हो गया है, यहाँ पे किसी ने कुछ ट्वीट कर दिया, किसी ने कुछ बता दिया, लेकिन अभी तक भी क्लैरिटी नहीं है कि भैया पबजी आएगा कब। तो यहाँ पर दोस्तों रिपोर्ट के हिसाब से भैया अभी सीन क्या चल रहा है ना कि जो पबजी ऑफिशियल्स हैं वो जो दोस्तों India में मिनिस्ट्री है, ministry of electronics and IT, उनके जो ऑफिशियल्स हैं उनके साथ में भैया मीटिंग करने की मतलब पूरी कोशिश कर रहे हैं कि वो एक बार उनसे मिल पाएँ, उनको मिल के शायद वो कन्विंस कर पाएँ, उनको एक्सप्लेन कर पाएँ कि भैया अभी क्या कुछ नया है PUBG Mobile India में, कैसे ये डिफरेंट है, कैसे जो उनके सभी कंसर्न्स हैं उनको दोस्तों वो क्लियर कर पाएँ। तो लेट्स सी कि मतलब क्या इनकी मीटिंग हो पाती है, क्या क्या जो इंडियन गवर्नमेंट है वो PUBG Mobile India के जो सभी जवाब हैं उनसे सेटिस्फाई हो पाती है क्या, और उसी के बाद दोस्तों लगता है कि भैया अभी होगी वापसी पबजी मोबाइल की India में। अब ये पता नहीं कब होगा कैसे होगा, बट जैसे भी होगा मैं आपको रेगुलर अपडेट्स देता रहूंगा। आप बस वीडियो को लाइक करके बताइए कि आप कितना बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं इसी PUBG Mobile India को अवेलेबल होने के लिए। यहाँ पे दोस्तों अगला अपडेट निकल के आता है हमारे पास में एयरटेल को लेके। भैया एयरटेल जो है वो मतलब जो नए फोर जी कस्टमर्स हैं उनको दे रही है मुफ्त में पाँच जी बी डेटा, मतलब लूट लो भैया पाँच जी बी डेटा एयरटेल की तरफ से। अगर दोस्तों यहाँ पे अभी जो आप एक नए प्रीपेड फोर जी कस्टमर हैं तो यहाँ पे दोस्तों आपको एयरटेल थैंक्स जो ऐप है उसका latest वर्जन इंस्टॉल करना है। उसके बाद में कुछ कुछ मतलब, अ, लोगों को पाँच जी बी डेटा मिल रहा है। वैसे आप ऑन एवरेज एक दिन में कितना डेटा, अ, कंज्यूम करते हैं या क्या बोलते हैं उसको खर्च करते हैं, मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। मेरा तो भैया फाइव जी यूज़ कर रहा हूँ मैं अभी आजकल अपने iPhone वगैरह में, और मतलब स्पीड टेस्ट करता हूँ दो चार बार तो उसी के अंदर ही मतलब दो दो तीन तीन जी बी तो वहीं निकल जाता है। मतलब स्पीड्स आती है छः सौ सात सौ आठ सौ एम बी पी एस की भैया, मतलब बड़ी शानदार। यहाँ पर दोस्तों अगला अपडेट निकल के आता है हमारे पास में Samsung के गैलेक्सी स्मार्ट टैग को लेकर। दोस्तों यहाँ पे ये वो स्मार्ट टैग होने वाला है Samsung की तरफ से, जिसके चलते आप जो है वो अपने डिवाइसेस को ढूंढ पाएंगे। तो ये चीज़ शायद बहुत जल्दी लॉन्च होने वाली है। इसके बाद में आप अगर किसी कीमती वस्तु के साथ में या किसी इंपॉर्टेंट वस्तु के साथ में उस टैग को लगा दें, अगर वो खो जाए तो आप उसको बड़े आराम से ढूंढ पाएंगे। अगला दोस्तों अपडेट निकल के आता है लास्ट यहाँ पे Samsung Galaxy S21 को ही लेके, और यहाँ पे दोस्तों रेंडर्स निकल के आए हैं जो हमको बताते हैं कि भैया ये किस किस रंग में मिलने वाला है Phone. जहाँ पे दोस्तों अलग अलग पांच कलर्स सामने आए हैं, पर्पल दिख रहा है, ब्लैक दिख रहा है, पिंक दिख रहा है, ग्रे या सिल्वर दोस्तों बोलूँ तो ये दिख रहा है, और मतलब काफ़ी एक इंटरेस्टिंग सा कॉम्बिनेशन है, डिज़ाइन काफ़ी इंडस्ट्रियल लग रहा है इस बार। Let's see कि ये जो S21 है ये India में कब और किस कीमत पे लॉन्च होता है। तो दोस्तों बस फिलहाल वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आपको धन्यवाद। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपका कोई सारा सुझाव हो तो आप नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा। अगर आपने वीडियो को लाइक और Share नहीं किया है तो लाइक भी कर दीजिए, Share भी कर दीजिए और चैनल को Subscribe करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना ऐसी वीडियोज़ लेके आता रहता हूँ। तो फिलहाल वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।